वेल्कम बैक, आज हम बनाएंगे ठंडी ठंडी कूल-कूल इंस्टेंट कुलफी की रेसिपी, इसे बनाने के लिए किजन में जाने की जरूरत नहीं है, आप पंखे कूलर AC के आगे बैट कर भी त्यार कर सकते हैं इसे बनाने के लिए दो कोल ड्रिंक लिए हैं, एक मैंगो फ्लेवर का और दूसरा ओरेंज फ्लेवर का यहां पर एक आइस ट्रे लेकर इसमें एक साइड में मैंगो फ्लेवर का कोल ड्रिंक और दूसरी साइड में ओरेंज फ्लेवर का कोल ड्रिंक डालेंगे इस गंटी का connection इस कुल्फी के साथ बड़ा गहरा है पहले के समय में हर गली महले में जब जे गंटी बजती थी तो बच्चे पैसे लेकर कुल्फी वाले के पास कुल्फी लेने के लिए दौटते थे बट आज कल इस आवाज को बहुत ही कम सुना जाता है बहुत फेरी वाले का आना कम हो गया है क्योंकि options बहुत जादे हो गई है दुकानों पर सब कुछ मिलता है तो अब यहाँ पर ट्रे में दोनों कोल्टरिंग डाल दिये हैं ऐल्मिनियूम फाइल को थोड़ा सा प्रेस करेंगे और इसके ऊपर एक और एलमिनियूम फाइल की लियर करेंगे ताके ठोड़ा सा hard हो जाए और कुल्फी की sticks जब इसमें insert करें तो easily insert हो जाएं इस तरह से sticks से मत लगाएं क्यूंकि ज्यादा ठोड़े से बड़े होल हो जाते हैं आप knife से hole लगाएंगे तो अच्छे से होंगे अगर आपसे sticks अच्छे से नहीं लग रही तो आप इसे एक घंटे के लिए fridge में जमने के लिए रख दें और एक घंटे के बाद इसे insert करें sticks को तो easily insert हो जाएंगी अब इसे पांच से शे गंटे के लिए freezer में जमने के लिए रख देंगे शे गंटे हो चुके हैं freezer में से निकाल लिया है tray को और एक plate में थोड़ा सा पानी डाल कर उसमें ये tray रख ली है सबसे पहले इसका aluminum file निकालेंगे और tray में से कुल्फियों को निकाल लेंगे तो देखा कितनी easily हमने कुल्फियां त्यार कर ली है कमेंट करके जरूर बताना कि आपको कुल्फि कौन से flavor की पसंद है आप भी इसे जरूर बनाना और enjoy करना दोनों flavor की कुल्फिय त्यार है ये orange flavor की है और ये mango flavor की इस तरह से कुल्फिय बनाने का मेरा idea अगर आपको पसंद आये हो तो प्लीज वीडियो को like जरूर कर दें चैनल पे नए हैं तो आप मेरे चैनल को subscribe भी कर सकते हैं थासर को टूर कंशने हैं कर दो को बाद तो अरब कि उसने आपको आपको नहीं रजाने हैं